हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, sports GK में आप सभी का स्वागत है। इस प्रैक्टिस सेट में हमने 100 क्वेश्चन लिए हैं जो कि बहुत ही तेज गति से बताएंगे। आपको पूरा वीडियो वॉच करना है जिससे आपको फ़ायदा मिल सके। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है वह है, हॉकी के जादूगर नाम से कौन जाना जाता था? तो हॉकी के जादूगर नाम से मेजर ध्यानचंद जाने जाते थे। 16 यार्ड हिट पद किस खेल से संबंधित है? तो यह जो है हॉकी से संबंधित है। कम आउट एंड प्ले किसका नारा था? तो कम आउट एंड प्ले यह जो है राष्ट्रमंडल खेल 2010 को नारा था। अंजलि भागवत किस खेल से संबंधित थी? तो अंजलि भागवत जो है वह राइफल शूटिंग से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय जो है वह लोसाने, जो कि स्विट्जरलैंड में पड़ता है, वहाँ पर स्थित है। अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट की मेज़बानी कौन सा देश करता है? तो यह जो है मलेशिया देश करता है। अप्स स्टेडियम यानी घुड़दौड़ हेतु कहाँ स्थित है? तो यह जो है इंग्लैंड में स्थित है। अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है? तो अमेरिका कप जो है वह बास्केटबॉल से संबंधित है। अलका तोमर किस खेल स्पर्धा से संबंधित है? तो अलका तोमर कुश्ती खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है, आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक पियरे डी कुबर्तियन को कहा जाता है। 11 नंबर का क्वेश्चन है, आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ किस वर्ष हुआ? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ यह जो है अठारह सौ छियानबे ईस्वी में हुआ। आधुनिक ओलंपिक खेलों को किसने प्रारंभ किया? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों को पियरे डी कुबर्तिन ने प्रारंभ किया। आयरन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो आयरन खेल जो है, सॉरी, आयरन शब्द जो है वह गोल्फ खेल से संबंधित है। आसफा पावेल किस खेल स्पर्धा से संबंधित हैं? तो आसफा पावेल जो है वह एथलेटिक्स 100 मीटर दौड़ स्पर्धा से संबंधित है। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल वॉलीबॉल एसोसिएशन कब अस्तित्व में आया? तो यह जो है 1 अप्रैल 1947 को अस्तित्व में आया था। इंदिरा गांधी कप खेल किस से संबंधित है? तो इंदिरा गांधी कप जो है वह मुक्केबाजी खेल से संबंधित है।
इन ऑफ शब्द किस खेल से संबंधित है? तो यह जो है बिलियर्ड से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इवेटा बेंसोवा किस देश के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? तो यह जो है चेक गणराज्य के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं। ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ईरानी ट्रॉफी का संबंध जो है वह क्रिकेट खेल से है। उधम सिंह किस खेल से संबंधित थे? तो उधम सिंह हॉकी खेल से संबंधित थे। इन्हें ही हॉकी का जादूगर कहा गया था। अगला प्रश्न है, ए शॉर्ट एंड हिस्ट्री के लेखक कौन है? तो अभिनव बिंद्रा है। एशियाई खेल का नामकरण किसने किया था? तो एशियाई खेल का नामकरण जवाहरलाल नेहरू ने किया था। आशा करते हैं आपको यह क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। आप वीडियो को पूरा वॉच करेंगे, इसमें बहुत ही अच्छे क्वेश्चन लिए हैं, आपको परीक्षा में बहुत ज़्यादा मदद करेगा यह क्वेश्चन, तो आप वीडियो को पूरा वॉच करते रहिए। एस किस खेल से संबंधित है? तो यह जो है लॉन टेनिस से संबंधित है। ओलंपिक में भारतीय हॉकी का प्रथम प्रवेश कब हुआ? तो ओलंपिक में भारतीय हॉकी का प्रथम प्रवेश जो है वह 1920 में हुआ था। ओलंपिक के आदर्श उद्देश्य वाक्य के रचयिता कौन है? तो उसके रचयिता जो है फादर डी डोन है। ओलंपिक के व्यक्तिगत स्पर्धा में रजत पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो प्रथम भारतीय जो है वह राज्यवर्धन सिंह राठौर थे। ओलंपिक खेल किसने कितने वर्षों के अंतराल में आयोजित किए जाते हैं? तो ओलंपिक खेल जो है वह चार वर्ष के अंतराल पर आयोजित किए जाते हैं। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेल में भारत ने हॉकी का स्वर्ण पदक अंतिम बार कब जीता था? तो यह जो है 1980 ईस्वी में जीते थे। ओलंपिक खेलों का प्रारंभ कब हुआ? तो ओलंपिक खेलों का प्रारंभ सत्रह सौ ओ सॉरी सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में शुरू हुआ था। ओलंपिक खेलों में स्विमिंग पूल में कुल कितनी लेन होती हैं? तो कुल जो है इनमें आठ लेन होती हैं। ओलंपिक मशाल किस पदार्थ से प्रज्वलित की जाती है? तो ओलंपिक मशाल जो है वह सूर्य किरण से प्रज्वलित यानी जलाई जाती है। ओलंपिक म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो ओलंपिक म्यूजियम जो है वह लोसाने जो कि स्विट्जरलैंड में है वहाँ पर स्थित है।
ओलंपिक शब्द ओलंपस से बना है। ओलंपस क्या है? ओलंपस क्या है? तो यह जो है यूनान का एक पर्वत है। ओवल स्टेडियम जो कि लंदन में है किस खेल से संबंधित है? तो यह जो है क्रिकेट खेल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबड्डी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो कबड्डी जो है वह बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है। कारा ब्लैक किस देश के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? तो कारा ब्लैक जो है वह जिम्बाब्वे के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। किंग्स कप किस खेल में दिया जाता है? तो किंग्स कप जो है वह वायुयान रेस में दिया जाता है। किस ओलंपिक खेल में ओलंपिक के आदर्श उद्देश्य वाक्यों को सर्वप्रथम अपनाया गया था? तो 1920 के एटवर में। किस खेल को प्रारंभ करने के तरीके को गैम्बिट कहा जाता है? तो शतरंज खेल को प्रारंभ करने के तरीके को गैम्बिट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खेल ने सर्वाधिक बार एशियाई खेल स्पर्धा में प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो चीन देश ने सर्वाधिक बार एशियाई खेल स्पर्धा में प्रथम स्थान प्राप्त किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पत्रिका को क्रिकेट का बाइबल कहा जाता है? तो विजडन पत्रिका को क्रिकेट का बाइबल कहा जाता है। किसके जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। किसी भी विश्व चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन है? तो पहली भारतीय एथलीट जो है अंजू बॉबी जॉर्ज थी। किसे पोल वोल्ट का बादशाह कहा जाता है? तो सर्गेई बुबका को पोल वोल्ट का बादशाह कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कैटरीना श्री बोटनिक किस देश के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? तो यह जो है स्लोवाकिया के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है, कैरम के लिए पहली बार अर्जुन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो कैरम के लिए पहली बार अर्जुन पुरस्कार एंथनी मारिया इरुपायम को प्रदान किया गया था। कोलिन काउड्रे किस देश के प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी थे? तो यह जो है इंग्लैंड के प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी थे। कौन सा पुरस्कार क्रिकेट का ऑस्कर कहलाता है? तो आईसीसी पुरस्कार जो है वह क्रिकेट का ऑस्कर पुरस्कार कहलाता है। कौन सा हॉकी खिलाड़ी ददा के नाम से भी जाना जाता है? तो मेजर ध्यानचंद खिलाड़ी जो थे वह ददा के नाम से भी जाने जाते थे। क्यू शब्द किस खेल से संबंधित है? तो क्यू शब्द जो है वह बिलियर्ड्स से संबंधित शब्द है।
क्रिकेट का मक्का किस खेल मैदान को कहा जाता है? तो यह जो है लॉर्ड्स, यानी जो कि लॉर्ड्स कहाँ पर स्थित है? तो लॉर्ड्स लंदन में है, उसी को क्रिकेट का मक्का कहा जाता है। क्रिकेट खेल का जन्मदाता किस देश को कहा गया है? तो क्रिकेट खेल का जन्मदाता वह जो है इंग्लैंड को कहा गया है। अगला प्रश्न है तिरपन नंबर का, क्या कह रहा है? क्रिकेट खेल का प्रसिद्ध आयोजन स्थल शारजाह किस देश में है? तो यह जो है संयुक्त अरब अमीरात में है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो क्रिकेट पिच की लंबाई जो है वह बीस पॉइंट बारह मीटर की होती है। क्रिकेट से संबंधित प्रेमदासा स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो क्रिकेट से संबंधित प्रेमदासा स्टेडियम यह जो है कोलंबो श्रीलंका में स्थित है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी हैं? तो यह जो है आर्जे अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी हैं। अगला है, गुगा नाम से किस भारतीय खिलाड़ी को जाना जाता है? तो गीत सेठी को गुंगा नाम से जाना जाता है। गोल किस खेल सॉरी गोल किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो यह जो है मेजर ध्यानचंद की जो है आत्मकथा है। गोल्डन गर्ल किस भारतीय खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो गोल्डन गर्ल जो है पीटी उषा की आत्मकथा है। गोल्फ का खेल मैदान क्या कहलाता है? तो गोल्फ का खेल मैदान कोर्स कहलाता है। गोल्फ छेद का व्यास कितना होता है? तो गोल्फ छेद का व्यास जो है वह 4.50 इंच का होता है। ग्राउंड स्ट्रोक शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ग्राउंड स्ट्रोक जो है वह टेबल टेनिस से खेल से संबंधित है। ग्रेट डिलेयर उपनाम से कौन क्रिकेट एम्पायर चर्चित है? तो जो है डिकी बर्ड ग्रेट डिलेयर उपनाम से चर्चित है। चकर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो चकर शब्द जो है वह पोलो खेल से संबंधित है। चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक कौन है? तो चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक लोकेश थानी हैं। चाइना कप किस खेल से संबंधित है? तो चाइना कप जो है वह जिम्नास्टिक खेल से संबंधित है। चिरंजीवी मिल्खा सिंह किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? तो यह जो है गोल्फ से संबंधित खिलाड़ी हैं। चीन का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो चीन का राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस है।
चेकमेट किस खेल से संबंधित शब्द है? तो चेकमेट जो है शतरंज खेल से संबंधित शब्द है। चेंज, फ्रीजो एवं पोन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो यह खो खो से संबंधित है। नेक्स्ट है, जस्टिन हेनिन हार्डिन किस देश से संबंधित है? तो यह जो है बेल्जियम से संबंधित है। जिम्नास्टिक में किस आधार पर अंक दिए जाते हैं? तो इसमें परेशानी, नवीनता, शालीनता और अस्वस्थ गति के जॉन मैकनरो से संबंधित अंक दिए जाते हैं। जोशना चिनप्पा किस खेल से जुड़ी हैं? तो जोशना चिनप्पा जो है वह स्क्वैश से जुड़ी हुई हैं। टाइगर वुड्स किस देश के गोल्फ खिलाड़ी हैं? तो टाइगर वुड्स जो है वह गोल्फ के खिलाड़ी हैं, यह जो है यूएसए देश के हैं। टू हेल विद हॉकी नामक पुरस्कार की रचना किस हॉकी खिलाड़ी ने की है? तो यह जो है असलम शेर खान ने की है। टेनिस के किन स्पर्धाओं को ग्रैंड स्लैम स्पर्धाएं कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रेंच ओपन और विंबलडन को ग्रैंड स्लैम स्पर्धाएं कहा जाता है। टेनिस को एशियाई खेलों में किस वर्ष शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ अट्ठावन टोक्यो खेल में शामिल किया गया था। टेनिस में लव का क्या मतलब है? तो टेनिस में लव का मतलब स्कोर जीरो है। टेबल टेनिस सर्वप्रथम कहाँ खेला गया था? तो टेबल टेनिस सर्वप्रथम लंदन में अठारह सौ अस्सी ईस्वी में खेला गया था। टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले विश्व के तीसरे गेंदबाज कौन है? तो वह जो है अनिल कुंबले थे। डिग पास किस खेल से संबंध शब्द है? तो वॉलीबॉल है। डियागो मेराडोना किस खेल से जुड़े हैं? तो यह फुटबॉल से जुड़े हैं। डी बी देवधर किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। डोनाल्ड ब्रैडमैन किस खेल के महान खिलाड़ी हैं? तो यह क्रिकेट के महान खिलाड़ी हैं। ड्यूट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो यह जो है लॉन टेनिस से तथा अमेरिकी ओपन से संबंधित शब्द है। थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो थॉमस कप बैडमिंटन खेल से संबंधित है। दूसरे अफ्रो एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया गया? तो अल्जीयर्स में किया गया। नॉक आउट किस से संबंधित शब्द है? तो यह मुक्केबाजी से संबंधित शब्द है। नायडू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो नायडू ट्रॉफी का संबंध जो है वह शतरंज खेल से है। नेटबॉल में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो नेटबॉल में एक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं। नेटवेस्ट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो यह जो है क्रिकेट से संबंधित है। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह पटियाला में स्थित है।
पहली महिला बैडमिंटन खिलाड़ी अपर्णा पोपट ने कौन सा खिताब जीता? तो यह इन्होंने जो है फ्रेंच ओपन बैडमिंटन का खिताब जीता था। परगट सिंह किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी यानी भारतीय खिलाड़ी थे? तो यह जो है हॉकी के भारतीय खिलाड़ी थे। परिमार्जन नेगी ने किस खेल में विशिष्टता दिखाई थी? तो शतरंज में इन्होंने विशिष्टता दिखाई थी। पहली बार बास्केटबॉल किस वर्ष और कहाँ खेला गया? तो पहली बार बास्केटबॉल जो है वह अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में यूएसए में खेला गया था। ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक पदक जीतने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो माइकल फेल्प्स जो कि अमेरिका के तैराकी उनके पास में है। उसैन बोल्ट जमैका के हैं। इनका संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध जो है एथलेटिक्स यानी दौड़ से है। लियोनेल मैसी किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी हैं? तो यह अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी हैं। सचिन तेंदुलकर का वनडे क्रिकेट में कितने रनों, शतकों और अर्धशतकों का विश्व रिकॉर्ड है? तो इनका जो है अठारह हजार चार सौ छब्बीस रनों, उनचास शतकों और छियानबे अर्धशतकों का रिकॉर्ड है, जो कि इसको, इसका रिकॉर्ड जो है उनचानवे शतकों का रिकॉर्ड जो है, है विराट कोहली ने। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।